नहीं रहे आर एस एस के बड़े संगठन कर्ता सुरेश बाबू,अंतिम यात्रा में शामिल हुए संघ के कई बड़े चेहरे। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के बड़े संगठनकर्ता, देश भर में संघ के बड़े चेहरे के रूप में ख्यातिप्राप्त बिहार झारखण्ड बंगाल उड़ीसा समेत पुर्वोत्तर भारत में संघ के कई बड़े पदों पर अपनी सेवा देने वाले सुरेश प्रसाद सिंह का निधन हो गया है। सुरेश प्रसाद सिंह ने संघ को सेवानिवृत्ति से पूर्व और उसके बाद भी लगातार 60 वर्षों से भी अधिक सेवा प्रदान की है और संघ को ग्रामीण क्षेत्रों तक मजबूत करने में अहम योगदान दिया है। सुरेश सिंह मूल रूप से मोकामा प्रखंड के हाथीदह निवासी थे। स्थानीय मुखिया शशि शंकर शर्मा ने बताया कि शाम 6 बजे के बाद उन्होंने खुद ही फोन कर कई लोगों को अपनी तबियत खराब होने की जानकारी दी थी। मुखिया शशि शंकर शर्मा, दरियापुर के मुखिया शैलेन्द्र प्रसाद, भाजपा नेता राकेश कुमार और कई स्वयंसेवक उनके हाथीदह आवास पर पहुंचे और उन्हें बेगूसराय के एक निजी अस्पताल में ले गए, जहां इलाज के क्रम में उनका निधन हो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार 4 अप्रैल 1942 को सुरेश सिंह का जन्म हाथीदह में हुआ था। तीनों भाइयों में वे सबसे बड़े थे। संघ के स्वयंसेवकों ने बताया कि उन्होंने संघ में अनेक दायित्वों का निर्वहन करते हुए क्षेत्र कार्यवाह रहे, साथ ही प्रांत संघ चालक के रूप में वर्षों तक अपनी सेवा दी। उनके निधन पर क्षेत्र प्रचारक रामनवमी जी, सह प्रचारक रामकुमार जी, राणा जी, मोहन जी, क्षेत्र कार्यवाह आशीष जी, विभाग प्रचारक रितेश, भाजपा नेता संजय कुमार, प्रवीण कुमार सोनी, नीलेश कुमार, पवन समेत अधिवक्ता जयवर्धन, पत्रकार रविशंकर शर्मा और दर्जनों संघ के स्वयंसेवकों ने उनके पार्थिव शरीर पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि दी। मुखिया शशिशंकर शर्मा ने कहा, सुरेश बाबू का निधन न सिर्फ संघ के लिए बल्कि समाज के लिए भी अपूरणीय क्षति है और मेरे लिए तो ये व्यक्तिगत क्षति है। उनके व्यक्तित्व का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि परम पूज्य संघ चालक मोहन भागवत जी खुद कई बार आकर इनके आवास पर उनसे मिला करते थे। सुरेश प्रसाद सिंह इक्यासी वर्ष के थे। उन्होंने गुरुवार की शाम 7:45 में अंतिम सांस ली और इस दुनिया को अलविदा कहा। आज उनके भतीजे एडवोकेट अभिमन्यु ने उन्हें मुखाग्नि दी और वे पंचतत्व में विलीन हो गए।